Hello friends, Vardhan academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग NCERT class 6 का ज्योग्राफी में दूसरे लेसन को डिस्कस करेंगे। कल की वीडियो में हम लोगों ने सौरमंडल में पृथ्वी इस इस चैप्टर को हम लोगों ने डिस्कस किया था। पहले पहला लेसन जो कि NCERT geography class 6 की है, और आज उसमें हम लोग आज उसी कड़ी में हम लोग दूसरे चैप्टर को डिस्कस करेंगे। और दूसरे चैप्टर का जो टाइटल है वो है ग्लोब, अक्षांश एवं देशांतर। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये चैप्टर है, हर एक प्रतियोगी परीक्षा के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है ये। तो चलिए आज की वीडियो में इसको देखते हैं कि इससे संबंधित महत्वपूर्ण बातें क्या-क्या हैं। इसको थोड़ा सा जूम भी कर लेते हैं जिससे आप लोगों को थोड़ी सी आराम हो जाएगी इसको समझने में। ठीक है, तो इसमें सबसे पहले देखिए, पिछले अध्याय में आप पढ़ चुके हैं कि हमारी पृथ्वी गोलाकार नहीं है। ठीक है, तो पृथ्वी गोलाकार नहीं है, कैसी है? अंडाकार। पृथ्वी अगर पूछा जाता है कि पृथ्वी का आकार कैसा है तो वो है अंडाकार। ठीक है, क्योंकि यह उत्तर एवं दक्षिण ध्रुवों पर थोड़ी चपटी तथा मध्य में थोड़ी उभरी हुई है। क्या आप कल्पना कर सकते हैं कि यह कैसी दिखती है? इस संबंध में जानकारी प्राप्त करने के लिए आप अपनी कक्षा में सावधानी पूर्वक ग्लोब को देखिए। ग्लोब पृथ्वी का लघु रूप लघु रूप में एक वास्तविक प्रतिरूप है। ठीक है, तो ग्लोब क्या है? पृथ्वी का एक वास्तविक प्रतिरूप। ग्लोब विभिन्न आकार एवं प्रकार के हो सकते हैं। बड़े ग्लोब जो आसानी से एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाए जा सकते हैं। पॉकेट में रखने योग्य ग्लोब तथा गुब्बारे जैसे ग्लोब जिसमें हवा भरी जा सकती है एवं आसानी से एक स्थान से दूसरे स्थान ले जा सकते हैं। ग्लोब स्थिर नहीं होते हैं, इसे उसी प्रकार घुमाया जा सकता है जैसे कुम्हार का पहिया या लट्टू घूमता है। ग्लोब पर देशों, महाद्वीपों तथा महासागरों को उनके सही आकार में दिखाया जाता है। ठीक है, यहाँ तक ये हो गया है। और ये ज्योग्राफी का जो है, ये ज्योग्राफी काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि UPPCS का आप, आप अगर 2020 वाला एग्जाम देखें, PRELIMS वाला, तो उसमें लगभग मतलब भूगोल और पर्यावरण से ही लगभग 35 क्वेश्चन पूछे गए हैं 150 में। तो काफ़ी मात्रा में इस बार भूगोल और पर्यावरण से क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो आगे देखते हैं इसमें, इसी चैप्टर में पृथ्वी के समान किसी गोले पर किसी बिंदु की स्थिति का वर्णन करना कठिन है। अब प्रश्न यह उठता है कि इस, इस पर किसी स्थान की स्थिति कैसे बताई जा सकती है। इसके लिए हमें कुछ बिंदुओं एवं रेखाओं के संदर्भ की आवश्यकता होती है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ से स्टार्ट है। आप देखेंगे कि एक सुई ग्लोब में झुकी हुई अवस्था में स्थित होती है जिसे अक्ष कहा जा सकता है, अक्ष कहा जाता है। ये देखिए आप, ये जो है, ये सुई जो है, ये सुई जो यहाँ से ये गई है, ठीक है, ये एक, ये क्या है, ये अक्ष है, इसी पे पृथ्वी झुकी हुई है। ठीक है, आगे देखते हैं। ग्लोब पर वे दो बिंदु, ठीक है, ग्लोब पर वे दो बिंदु जिनसे होकर सुई गुजरती है उत्तरी तथा दक्षिणी ध्रुव कहलाता है। मतलब ऊपर वाला ऊपर वाला जो छिद्र है समझो एक तरीके से, इसमें ये उत्तरी ध्रुव है और ये दक्षिणी ध्रुव। ठीक है, इस तरीके से इसको देखते चलते हैं तो आसानी रहेगी समझने में चीज़ों को।
ग्लोब को इस सुई के चारों ओर पृथ्वी की भांति पश्चिम से पूर्व की ओर घुमाया जा सकता है, ठीक है। पृथ्वी की कि पृथ्वी की भांति पश्चिम से पूर्व की ओर घुमाया जा सकता है, ठीक है। लेकिन याद रहे इन दोनों में एक अंतर है। पृथ्वी पर वास्तव में ऐसी कोई सुई नहीं है, यह अपने अक्ष पे चारों ओर घूमती है जो एक काल्पनिक रेखा है, ठीक है। एक अन्य काल्पनिक रेखा भी ग्लोब ग्लोब को बराबर दो भागों में बांटती है। एक काल्पनिक रेखाएं ये बनाई गई हैं जिससे पृथ्वी का मतलब ग्लोब के द्वारा पृथ्वी का अध्ययन किया जा सकता है। इसे क्या कहा जाता है? जो पृथ्वी को दो भागों में बांटती है उसे कहते हैं, इसे विषुवत वृत्त कहा जाता है। पृथ्वी के उत्तर में स्थित आधे भाग को उत्तरी गोलार्ध तथा दक्षिणी दक्षिण वाले आधे भाग को दक्षिणी गोलार्ध कहा जाता है। ये दोनों बराबर ये दोनों बराबर के आधे भाग होते हैं। इस प्रकार विषुवत वृत्त पृथ्वी पर एक काल्पनिक वृत्त बनाती है एवं यह पृथ्वी पर विभिन्न स्थानों की स्थिति बताने का सबसे महत्वपूर्ण संदर्भ बिंदु है। विषुवत वृत्त से ध्रुवों तक स्थित सभी समांतर वृत्तों को अक्षांश या समांतर रेखाएं कहा जा सकता है। अक्षांशों को अंश में मापा जाता है। यहाँ पे देखिए, ये देखिए विषुवत वृत्त है, ये जो पृथ्वी को बराबर यहाँ पे बांट रहा है, और ये देखिए इसके समांतर ये रेखाएं हैं, ये सारी, ये ऊपर भी है नीचे भी है। तो जितनी ऊपर होंगी वो उत्तरी अक्षांश रेखाएं होंगी और जो नीचे होंगी वो दक्षिणी अक्षांश रेखाएं। आगे देखते हैं, विषुवत वृत्त शून्य अंश अक्षांश को दर्शाती है, चूंकि, ठीक है, विषुवत वृत्त वृत्त जो है वह शून्य अंश अक्षांश को दर्शाती है। चूंकि विषुवत वृत्त से दोनों तरफ ध्रुवों के बीच की दूरी पृथ्वी के चारों ओर के वृत्त का एक चौथाई है, अतः इसका माप होगा 360 अंश का एक बटे चार। क्योंकि देखिए जैसे विषुवत वृत्त का ये बिंदु है, यहाँ पर देखिए बीचों बीच में, तो चारों तरफ देख लीजिए पूरा तीन थ्री सिक्सटी है, तो चारों तरफ ये बीच में पड़ रहा है। तो यहाँ पर यहाँ से इधर भी 90 डिग्री, इधर भी 90 डिग्री, इधर भी 90, और चारों तरफ 90 डिग्री ही पड़ेगा। ये यहाँ पे बताया गया है। इस प्रकार 90 अंश, 90 अंश उत्तरी अक्षांश उत्तरी ध्रुव को दर्शाता है तथा नब्बे नब्बे अंश दक्षिणी अक्षांश दक्षिणी ध्रुव को। यहाँ पे देखिए अगर यहाँ पे जैसे यहाँ पर है और नीचे की तरफ 90 डिग्री दक्षिणी ध्रुव हो जाएगा, ऊपर की तरफ उत्तरी ध्रुव, ठीक है। इसको आगे देखते हैं। इस प्रकार विषुवत वृत्त के उत्तर की सभी समांतर रेखाओं को उत्तरी अक्षांश कहा जाता है तथा विषुवत वृत्त के दक्षिण स्थित सभी समांतर रेखाओं को दक्षिणी अक्षांश कहा जाता है। इसलिए प्रत्येक अक्षांश के मान के साथ उनकी दिशा यानी उत्तर या दक्षिण को भी लिखा जाता है। सामान्यतः इसे उत्तर या दक्षिण अक्षर से व्यक्त किया जाता है। उदाहरण के लिए महाराष्ट्र में चंद्रपुर एवं ब्राजील, दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप में जो ब्राजील देश है उसमें बेलो होरिजोंटो दोनों एक ही अक्षांश 20 डिग्री पर स्थित है, ठीक है। मतलब महाराष्ट्र महाराष्ट्र का जो चंद्रपुर है और ब्राजील का होरिजोंटो, ये दोनों 20 डिग्री पर ही है, ठीक है, 20 डिग्री पे, लेकिन 20 अंश पे है। लेकिन चंद्रपुर विषुवत वृत्त के 20 अंश उत्तर में एवं बेलो होरिजोंटो विषुवत वृत्त के 20 अंश दक्षिण में है। मतलब उत्तरी अक्षांश में चंद्रपुर है और होरिजोंटो ये दक्षिणी अक्षांश में है 20 डिग्री पर।
इसलिए हम कहते हैं कि चंद्रपुर बीस परसेंट बीस डिग्री उत्तरी अक्षांश व तथा बेलो होरिजोंटो बीस डिग्री दक्षिणी अक्षांश पर स्थित है। चित्र 2.2 से स्पष्ट है, जैसे हम विषुवत वृत्त से दूर जाते हैं अक्षांशों का आकार घटता रह, घटता जाता है। ठीक है, ये देखिए यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इस मैप में यहाँ पे देखिए बताया गया है, सारी चीज़ें दिखाई गई हैं। यहाँ पे देखिए उत्तरी ध्रुव ऊपर हो गया है, फिर उत्तरी शीत कटिबंध ये साढ़े छाछठ डिग्री उत्तरी है, फिर उत्तरी ध्रुव वृत्त है, फिर उत्तरी शीतोष्ण कर्क रेखा ये देखिए साढ़े तेईस डिग्री, अभी आगे इसके बारे में बात करेंगे। उष्ण कटिबंध विषुवत वृत्त ये देखिए बीच में से काटती है, अभी पढ़ चुके हैं। मकर रेखा साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी है, फिर दक्षिणी शीतोष्ण, फिर दक्षिणी ध्रुव वृत्त, फिर दक्षिणी शीत कटिबंध और नीचे होगा दक्षिणी ध्रुव। यहाँ पे आगे देखते हैं तब सारी चीज़ें आ जाएंगी। विषुवत वृत्त जीरो डिग्री उत्तरी ध्रुव 90 डिग्री उत्तरी तथा दक्षिणी ध्रुव 90 डिग्री दक्षिणी के अतिरिक्त चार महत्वपूर्ण अक्षांश समांतर रेखाएं और भी हैं। ठीक है, महत्वपूर्ण रेखाएं कौन सी हैं वो भी देख लेते हैं। उत्तरी गोलार्ध में कर्क रेखा साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी है। इसको भी लगभग लोगों को ये चीज़ें पता होती है, लेकिन कोई नया स्टूडेंट है या नया अभी जुड़ा है या उसने NCERT या फिर सही से पढ़ना स्टार्ट किया है तो उसके लिए यह है कि साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी गोलार्ध में कर्क रेखा है, दक्षिणी गोलार्ध में मकर रेखा साढ़े तेईस डिग्री पे है। ठीक है, विषुवत वृत्त के साढ़े छाछठ डिग्री, ठीक है, उत्तर में उत्तरी ध्रुव वृत्त है और दक्षिण में दक्षिणी ध्रुव वृत्त है छाछठ साढ़े छाछठ डिग्री। फिर इसके बाद है पृथ्वी के ताप कटिबंध, इनको भी आप लोग काफ़ी देखते रहते होंगे। कर्क रेखा एवं मकर रेखा के बीच के सभी अक्षांशों पर सूर्य वर्ष में एक बार दोपहर के सिर के ठीक ऊपर होता है, इसलिए इस क्षेत्र में सबसे अधिक उष्मा प्राप्त होती है तथा इसे उष्ण कटिबंध कहा जाता है। यहाँ पे देख लीजिए उष्ण कटिबंध कहाँ पे है, ये देखिए यहाँ पर गर्मियों में एक बार सूर्य एकदम सीधे होता है तो सबसे ज़्यादा गर्मी यहीं पे पड़ती है। इसके बाद देखते हैं कर्क रेखा तथा मकर रेखा के बाद किसी भी अक्षांश पर दोपहर का सूर्य कभी भी सिर के ऊपर नहीं होता है। ध्रुव की तरफ सूर्य की किरणें तिरछी होती हैं, होती जाती हैं। इस प्रकार उत्तरी गोलार्ध में कर्क रेखा एवं उत्तरी ध्रुव वृत्त तथा दक्षिणी गोलार्ध में मकर रेखा एवं दक्षिणी ध्रुव वृत्त के बीच वाले क्षेत्र का तापमान मध्यम रहता है, इसलिए इसे शीतोष्ण कटिबंध कहा जाता है। शीतोष्ण कटिबंध देख लीजिए यहाँ पे कहाँ पे है, ये देखिए, ये देखिए यहाँ पर भी शीतोष्ण कटिबंध है कर्क रेखा के जस्ट बाद, और यहाँ मकर रेखा के जस्ट बाद यहाँ पर दक्षिण में दक्षिणी शीतोष्ण कटिबंध है। आगे देखते हैं इसको, ठीक है, यहाँ पे देख लिया है शीतोष्ण कटिबंध। इसके बाद है उत्तरी गोलार्ध में उत्तरी ध्रुव वृत्त एवं उत्तरी ध्रुव तथा दक्षिणी गोलार्ध में दक्षिणी ध्रुव वृत्त एवं दक्षिणी ध्रुव के बीच के क्षेत्र में ठंड बहुत होती है। ठीक है, ठंड बहुत होती है क्योंकि यहाँ सूर्य क्षितिज के ज़्यादा ऊपर नहीं आ पाता, मतलब सिर के सीधे ऊपर नहीं आ पाता, इसलिए ये शीत कटिबंध कहलाते हैं। देखिए यहाँ पर शीत कटिबंध के बारे में भी दिया है। शीत कटिबंध यहाँ ठंड बहुत होती है, ठीक है, ये देखिए शीत कटिबंध ये है और उत्तर में यहाँ पर उत्तरी शीत शीत कटिबंध है। यहाँ पे सूर्य सीधे नहीं पहुँच पाता है। तो यहाँ पर ये चीज़ें कंफर्म हो गई हैं, कटिबंधों के बारे में बात हो गई है। अब इसके बाद देखते हैं, यहाँ पर देखिए शीत कटिबंध हो गया। अब देशांतर क्या है इसके बारे में देख लेते हैं। किसी स्थान की स्थिति को बताने के लिए उस स्थान के अक्षांश के अतिरिक्त कुछ और जानकारियों की आवश्यकता होती है। आप देख सकते हैं कि प्रशांत महासागर में स्थित टोंगा द्वीप एवं हिंद महासागर में स्थित मॉरिशस द्वीप एक ही अक्षांश, ठीक है, 20 डिग्री दक्षिण पर स्थित हैं। उनकी सही स्थिति जानने के लिए यह पता लगाना होगा कि उत्तरी ध्रुव को दक्षिणी ध्रुव से जोड़ने वाली संदर्भ रेखा से पूर्व या पश्चिम की ओर इन स्थानों की दूरी कितनी है। इन संदर्भ रेखाओं को देशांतरीय यामोत्तर यामोत्तर कहते हैं। ये देखिए, ये है इस टाइप से, ये जो ऊपर से नीचे की तरफ ऐसे ऐसे रेखाएं आई, इनके लिए इधर यामोत्तर रेखाएं कही गई हैं। अब आगे देख लेते हैं देशांतर रेखाएं कहते हैं, और आगे है तथा उनके बीच की दूरी को देशांतर के अंशों के माप अंशों में मापा जाता है। ठीक है, मापो मापो प्रत्येक अंश को मिनट में तथा मिनट को सेकंड में विभाजित किया जाता है। ये अर्धवृत्त है तथा उनके बीच की दूरी ध्रुवों की तरफ बढ़ने पर घटती है। ध्रुवों की तरफ जब भी जितनी भी बढ़ेंगी उनके बीच की दूरी घटती रहेगी एवं ध्रुवों पर शून्य हो जाती है, जहाँ सभी देशांतरी यामोत्तर आपस में मिलती हैं। ठीक है, जैसे यहाँ पे देखिए, ये देखिए, ये देखिए, इन दोनों के बीच में गैप है। ठीक है, और जितना भी ये ध्रुवों की तरफ जाती हैं, जैसे ये देखिए उत्तरी ध्रुव की तरफ ऊपर को जा रही हैं, तो देखिए इन दोनों के बीच की दूरी को कम होती है और सीधे वहाँ पे लास्ट में मिल जाएंगी। ऐसे इधर भी, इधर भी आएंगे तो लास्ट में मिल जाएंगी, यही यहाँ पे कहा जा रहा है। ठीक है, मिलती हैं। इसके बाद है अक्षांश समांतर रेखाओं के भिन्न सभी देशांतर देशांतरी यामोत्तर की लंबाई समान होती, इसलिए इन्हें सिर्फ मुख्य संख्याओं में व्यक्त करना कठिन था। तब सभी देशों ने निश्चय किया कि ग्रीनिच, मतलब ग्रीनविच भी आप लोग देखते होंगे, ग्रीनिच जहां ब्रिटिश राजकीय वेधशाला स्थित है, से गुजरने वाली यामोत्तर से पूर्व और पश्चिम की ओर गिनती शुरू की जाए। इस यामोत्तर को प्रमुख यामोत्तर कहते हैं। इसका मान जीरो डिग्री देशांतर है तथा यहाँ से हम 180 पूर्व या 180 पश्चिमी तक गणना करते हैं। ठीक है, एक सौ मतलब जीरो डिग्री देशांतर को प्रमुख देशांतर कहते हैं। प्रमुख यामोत्तर तथा प्रमुख यामोत्तर तथा 180 यामोत्तर मिलकर पृथ्वी को दो समान भागों पूर्वी गोलार्ध एवं पश्चिमी गोलार्ध में विभक्त करती हैं। इसलिए किसी भी स्थान के आगे पूर्व के लिए अक्षर पू तथा पश्चिम के लिए अक्षर पा का उपयोग करते हैं। यह जानना रोचक होगा कि 180 पूर्व और 180 पश्चिम यामोत्तर एक ही रेखा पर स्थित हैं। ठीक है, अब है अब ग्लोब पर अक्षांश रेखाओं एवं देशांतरी यामोत्तरों के द्वारा बनी ग्रिड को देखो। अगर आपको किसी स्थान के अक्षांश एवं देशांतर का सही जानकारी हो तो ग्लोब पर आप उस स्थान का पता आसानी से लगा सकते हैं। उदाहरण के लिए असम में धुबरी 26 डिग्री उत्तरी अक्षांश एवं 90 पूर्वी देशांतर पर स्थित है। ठीक, उत्तरी और पूर्वी, यहाँ पे देखिए 26 डिग्री यहाँ पे दिया नहीं गया, ठीक है, और इसको पहले इसको पढ़ लेते हैं फिर देखते हैं। अब उस बिंदु को देखो जहाँ से दोनों रेखाएं एक दूसरे को काटती हैं, यह बिंदु धुबरी को सही स्थिति होगी। इसको समझाने के लिए कागज पर समान दूरी वाली क्षैतिज तथा ऊर्ध्वाधर रेखाएं खींचिए। यहाँ पे फालतू बकवास लिखिए, नीचे देखते हैं। ये देखिए यहाँ पे मैप दिया गया है, इसको इसको भी आप लोग देख लीजिए। ये मैप दिया गया है, ये देखिए ये आप पूरा, ये आप वर्ल्ड का मैप देख सकते हैं। आप ज़्यादातर लोग जो तैयारी कर रहे हैं उनके पास होगा, इनको आप लोग देख सकते हैं सही से, इनको तो देखना ही चाहिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब आगे देखते हैं देशांतर और समय, इसको देखते हैं। समय को मापने का सबसे अच्छा साधन पृथ्वी, चंद्रमा एवं ग्रहों की गति है। सूर्योदय एवं सूर्यास्त प्रतिदिन होता है, अतः स्वाभाविक ही है कि यह पूरे विश्व में समय निर्धारण का सबसे अच्छा साधन है। स्थानीय समय का अनुमान सूर्य के द्वारा बनने वाली परछाई से लगाया जा सकता है, जो दोपहर में सबसे छोटी एवं सूर्योदय तथा सूर्यास्त के समय सबसे लंबी होती है। ग्रीनिच पर स्थित प्रमुख यामोत्तर पर सूर्य जिस, ठीक है, इसको थोड़ा सा वो कर लेते हैं, ठीक है। ग्रीनिच पर स्थित प्रमुख यामोत्तर पर सूर्य जिस समय आकाश के सबसे ऊंचे ऊंचे बिंदु पर होगा, उस समय यामोत्तर पर स्थित सभी स्थानों पर दोपहरी होगी, दोपहर होगा, ठीक। चूंकि पृथ्वी पश्चिम से पूर्व की ओर चक्कर लगाती है, अतः वे स्थान जो ग्रीनिच के पूर्व में उसका समय ग्रीनिच समय से आगे होगा तथा पश्चिम में उनका समय पीछे होगा, ठीक है। समय के अंतर की दर की गणना निम्नलिखित विधि से की जा सकती है। पृथ्वी लगभग 24 घंटे में अपने अक्ष पर 360 डिग्री घूमती है, ठीक है, 360 डिग्री पूरा घूम जाती है पृथ्वी अपने अक्ष पर, ठीक। अर्थात वह एक घंटे में 15 डिग्री एवं 4 मिनट में 1 डिग्री घूमती है। इस प्रकार जब ग्रीनिच में दोपहर के 12 बजते हैं तब ग्रीनिच के 15 डिग्री पूर्व में समय होगा 60 मिनट, अर्थात ग्रीनिच के समय से एक घंटा आगे होगा, क्योंकि एक घंटे में 15 डिग्री घूम जाता है तो ग्रीनिच से 15 पूर्व में एक घंटा आगे होगा, ठीक है। 15 पूर्व में समय इतने मिनट, अर्थात ग्रीनिच के एक समय आगे, अर्थात वहाँ दोपहर का एक बजा होगा। 12 जब बजा होगा तो 15 डिग्री और अगर पूर्व में चलेंगे तो वहाँ एक बजा होगा, क्योंकि 15 डिग्री एक घंटे में पूरे होते हैं और 4 मिनट में एक डिग्री। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, इनको आप लोग नोट कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन ग्रीनिच से 15 डिग्री पश्चिमी का समय ग्रीनिच समय से एक घंटा पीछे होगा, यानी वहाँ सुबह के 11 बजे होंगे। इसी प्रकार जब ग्रीनिच पर दोपहर के 12 बजे होंगे उस समय 180 पर मध्य रात्रि होगी, ठीक है, क्योंकि बिल्कुल ही उसी हिसाब से कर लीजिए। 15 डिग्री था, 4 से करिए 60 मिनट, 180 से करेंगे तो पूरा 12 घंटा चेंज हो जाएगा। तो यहाँ जब 12 बजा होगा तो वहाँ मध्य रात्रि हो जाएगी, 12 घंटे का अंतर हो जाएगा। किसी भी स्थान पर जब सूर्य आकाश में अपने उच्चतम बिंदु पर होता है, दोपहर में उस समय घड़ी के दिन के 12 बजते हैं। इस प्रकार घड़ी के द्वारा दिखाया गया समय उस स्थान का स्थानीय समय होगा। आप देख सकते हैं कि दिए गए देशांतरी यामोत्तर पर सभी स्थानों को स्थानीय समय समान है।
अब यहाँ पे देखते हैं, अलग अलग यामोत्तर पर स्थित स्थानों के स्थानीय समय में अंतर होता है। उदाहरण के लिए बहुत से देशांतरों से होकर गुजरने वाली रेलगाड़ियों के लिए समय सारणी तैयार करना कठिन होगा। भारत में गुजरात के द्वारका तथा असम के डिब्रूगढ़ के स्थानीय समय में लगभग एक घंटा पैंतालीस मिनट का अंतर होगा। इसलिए यह आवश्यक है कि देश के मध्य भाग से होकर गुजरने वाली किसी यामोत्तर के स्थानीय समय को देश का मानक समय माना जाए। इस यामोत्तर रेखा के स्थानीय रेखा के स्थानीय समय को पूरे देश का मानक समय माना जाता है। भारत के साढ़े बयासी पूर्व, ठीक है, मानक समय कहाँ कितना माना जाता है? साढ़े बयासी पूर्वी को मानक यामोत्तर माना गया है। इस यामोत्तर के स्थानीय समय को पूरे देश का मानक समय माना जाता है। इसे भारतीय मानक समय के नाम से जाना जाता है। यहाँ पे देखिए, कबीर भोका भोपाल के निकट एक छोटे से नगर में रहता है। वह अपने मित्र आलोक से कहता है कि वे लोग आज रात्रि में नहीं सो पाएंगे। भारत एवं इंग्लैंड के बीच एक क्रिकेट मैच लंदन में दो बजे अपराह्न में शुरू होगा, अर्थात भारत के समयानुसार मैच साढ़े सात बजे शुरू होगा। ठीक है, क्योंकि जब यहाँ साढ़े सात बजा होगा कि लंदन पश्चिम में है, ठीक है, भारत से पश्चिम में है, और उसका जो उस, उससे जो इंडिया का जो अंतर है वो लगभग कितना है, पाँच साढ़े पाँच घंटे का यहाँ पे अंतर आ रहा है। ठीक है, क्या आप जानते हैं इंग्लैंड के बीच समय में क्या अंतर है? भारत ग्रीनिच से पूर्वी साढ़े बयासी, हाँ, बयासी डिग्री तीस मिनट पूर्व में स्थित है। यहाँ यहाँ का समय ग्रीनिच समय से पाँच घंटा तीस मिनट आगे है। इसलिए जब लंदन में दोपहर के दो बजे होंगे तब भारत के शाम के साढ़े पाँच बजे होंगे, मतलब साढ़े पाँच घंटे इंडिया आगे है उस हिसाब से। कुछ देशों का देशांतरी विस्तार अधिक होता है, जिसके कारण वहाँ एक से अधिक मानक समय अपनाए गए हैं। उदाहरण के लिए रूस में ग्यारह मानक समयों को अपनाया गया। पृथ्वी को एक एक घंटे वाले चौबीस समय क्षेत्रों में बांटा गया है। इस प्रकार प्रत्येक समय क्षेत्र पंद्रह देशांतर तक क्षेत्र को घेरता है। ठीक है, इस तरीके से आज का जो चैप्टर था उसको हम लोगों ने डिस्कस कर लिया है। और इसकी जो जो जिसके जो मतलब अभ्यास है, एक्सरसाइज है, इसको हम लोग तब डिस्कस करेंगे जब इसके ऊपर शॉर्ट नोट्स की हम वीडियो बनाएंगे और शॉर्ट नोट्स आपको प्रोवाइड भी करा देंगे, तब इसके जितनी भी इसके एक्सरसाइज है उसको हम लोग डिस्कस कर लेंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो आपको कैसी लगी हमें ज़रूर बताएं, और अगर आपका कोई प्रश्न है, आपको कोई क्वेश्चन पूछना है तो प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और ठीक है, आज की वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।